छब्बीस जून की शिरोनाम में आप सबका स्वागत है। परमात्मा पिता बैलेंस के बारे में कह रहे हैं आज तो कहते हैं कि सेवाओं की प्रवृत्ति में रहते मतलब कि सबसे मिल करके सेवाएँ करना, मिलजुल करके सेवाएँ करना में ये जो पाथ है हमारा, उसमें रहते बीच बीच में एकांतवासी बनने वाले अन्तर्मुखी भव। साइलेंस की शक्ति का प्रयोग करने के लिए अन्तर्मुखी और एकांतवासी बनने की आवश्यकता है। अंदर ही अंदर मन के अंदर क्या संकल्प चल रहे हैं, उनको तोड़ना, नए संकल्प जोड़ना, वेस्ट thoughts को निकालना, पवित्र thoughts को डालना, यूज़फुल thoughts को यूटिलाइज करना, कन्वर्ट करना, जैसे वेस्ट को बेस्ट में कन्वर्ट करते हैं, वो हम अन्तर्मुखी होकर कर सकते हैं सिर्फ जब हम अपने साथ में टाइम स्पेंड करते हैं और परमात्मा के ज्ञान के टूल्स को इस्तेमाल करके हम हर चीज़ को चेंज करते रहते हैं। मतलब thoughts के पैटर्न्स को, thoughts की क्वालिटी को चेंज करना। साइलेंस की शक्ति का प्रयोग करने के लिए अन्तर्मुखी और एकांतवासी बनने की आवश्यकता है। कई बच्चे कहते हैं अन्तर्मुखी स्थिति का अनुभव करने व एकांतवासी बनने के लिए समय ही नहीं मिलता। हम बिजी हैं, इतना ज़्यादा सेवा में इतना भागदौड़ है कि हमें टाइम ही नहीं मिलता है कि हम अन्तर्मुखी हो पाएँ और एकांतवासी हो पाएँ, क्योंकि सेवा की प्रवृत्ति, फैलाव जो है, वाणी के शक्ति की प्रवृत्ति बहुत बढ़ गई है। जगह जगह पे जाकर के वाणी से सेवा करना, लोगों से मिलना, लोगों से बातचीत करना, जैसे काउंसलिंग करना बहुत लोगों की, है ना, जैसे कोई डिप्रेस आते हैं उनकी काउंसलिंग करना, फैमिली रिलेशनशिप में प्रॉब्लम है उनकी काउंसलिंग करना, तो बोलना बहुत पड़ता है और सेवाएं बहुत विस्तार में कही हैं। लेकिन इसके लिए इकट्ठा आधा घंटा व एक घंटा निकालने के बजाय, कुछ लोग सोचते हैं कि काश में एक घंटा मुझे मिल जाए या आधा घंटा मुझे मिल जाए meditation करने के लिए, नहीं, परमात्मा कहते हैं कि बजाय बीच बीच में थोड़ा समय भी निकालो, मतलब कि एक मिनट दो मिनट, जैसे ट्रैफिक कंट्रोल था, एक मिनट बस बैठ गए एकांत में चुपचाप, सबसे दूर होकर के बैठ गए, एक अपने साथ में अपने thoughts को चेक किया, कहाँ पहुँच रहे हैं, क्या क्वालिटी है, तो शक्तिशाली स्थिति बन जाएगी। फिर जाके क्या होगा, बैटरी चार्ज हो जाएगी, पावर मिल जाएगी, सही डायरेक्शन मिल जाएगी, कन्फ्यूजन हट जाएगा, नेगेटिविटी हट जाएगी, purity आ जाएगी, वेस्टफुल thoughts हट जाएंगे, यूजफुल thoughts बन जाएंगे, एंड बहुत सारे फ़ायदे होते हैं इसके बीच बीच में ब्रेक लेना। omshanti.